हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टीसीएस जोन में कंप्यूटर की क्लासेस के लिए। तो दोस्तों, कंप्यूटर के इस चैप्टर वाइज चैप्टर अध्ययन में हम आज मेमोरी को पढ़ेंगे। हम किसको पढ़ने वाले हैं? मेमोरी को पढ़ने वाले हैं। मैं एक बार रिकॉर्डिंग फिर से चेक कर लेता हूं। जी, तो आज हम मेमोरी को पढ़ने वाले हैं। मेमोरी क्या होता है कि कंप्यूटर का एक आवश्यक अंग होता है, नेसेसरी पार्ट होता है। Memory is a necessary part of computer. अगर मेमोरी नहीं होगी तो हम क्या काम करेंगे? हमको कोई भी काम करना है, कोई इंस्ट्रक्शन देना है, उसको कौन ग्रहण करेगा? मेमोरी ग्रहण करेगी। हमने कुछ भी लिखा, अपना नाम भी लिखा, तो ये कंप्यूटर के लिए एक इंस्ट्रक्शन है, है ना। तो वो इंस्ट्रक्शन कौन स्टोर करेगा? मेमोरी स्टोर करेगी। हमको किसी फाइल को सेव करने की कमांड देनी है तो ये कौन एक्सेप्ट करेगा? ये कमांड कहाँ जाएगी, कहाँ स्टोर होगी? तो ये मेमोरी में स्टोर होगी। उसके बाद आप उसे सेकेंडरी मेमोरी में सेव करना चाहते हैं कि कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी एलिमेंट को हम जब सेव से क्लिक कर कर सेव करते हैं, सुरक्षित करते हैं, तो वो सेकेंडरी मेमोरी में जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो मेमोरी है वो डाटा ही स्टोर नहीं करती, वो कमांड भी स्टोर करती है, इंस्ट्रक्शन भी स्टोर करती है, जो हम काम कर रहे हैं उसको भी स्टोर करती है, और उसके बाद उसे सेकेंडरी मेमोरी में भी स्टोर करती है। ये सारा काम किसका होता है? हमारी मेमोरी का होता है। तो मेमोरी के बारे में पढ़ते हैं। मेमोरी के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, यहां से बहुत से अच्छे सवाल बन जाते हैं कि कौन सी मेमोरी फास्ट है, कौन सी स्लो है। मेमोरी के जो नाम है उनकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है। इसके बाद में किस तरह के एक्सेस पाए जाते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी में क्या पॉलिसी है, ROM ROM में क्या पॉलिसी है, इसके बारे में भी बात कर ली जाती है। सिक्वेंशियल एक्सेस क्या होता है और रैंडम एक्सेस क्या होता है, यानी कि डायरेक्ट एक्सेस क्या होता है, तो इन पर भी बात की जाती है। हम सारी बातें करते हैं। हमारी मेमोरी जो होती है वो दो तरह की होती है।
दो तरह की मेमोरी होती है। एक तो होता है हमारे पास प्राथमिक मेमोरी। कौन सी होती है? प्राथमिक मेमोरी। इसी मेमोरी को हम मैन मेमोरी भी कह देते हैं। क्या कहते हैं हम इसको? मैन मेमोरी भी कह देते हैं। एक होती है हमारे पास द्वितीयक मेमोरी, इसको हम सेकेंडरी मेमोरी कह देते हैं, सेकेंडरी मेमोरी कह देते हैं। They both are part of memory. एक तो होता है मैन मेमोरी, मैन मेमोरी का मतलब प्राथमिक मेमोरी जो कंप्यूटर को चाहिए ही चाहिए। इसके अलावा एक होती है द्वितीयक मेमोरी जिसको बोलते हैं सेकेंडरी मेमोरी। इसका एक और नाम भी है, ऑक्सिलरी मेमोरी भी कह देते हैं इसको, ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी मेमोरी भी कह देते हैं। अगर कभी पूछा जाए कि ऑक्सिलरी मेमोरी किसको कहते हैं तो द्वितीय मेमोरी को ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहा जाता है। प्राथमिक मेमोरी की बात करें तो इसमें हमारे पास दो चीजें निकल कर आती है। जो मेन मेमोरी होती है उसमें दो बातें निकल कर आती हैं, एक तो रैम, एक तो होता है रैम, एक होता है ROM. फुल फॉर्म पूछी जाती है, आप लोगों को पता ही होगा, कोई भी आजकल इन नामों से अनभिज्ञ नहीं है, फिर भी नाम लिख देता हूं या बाद में लिख लेंगे, इस तरीके से भी बात कर सकते हैं कि बाद में लिख लें। एक होता है रैम, एक होता है ROM. रैम दो तरह की होती है हमारे पास, एक तो स्टैटिक रैम, स्टैटिक रैम होती है एक तो, एक होती है हमारे पास डी रैम यानी कि डायनामिक रैम। हमने बात अभी ये की है कि मेमोरी दो तरह की होती है, एक तो ऑक्सिलरी मेमोरी और एक मैन मेमोरी, यानी कि एक तो प्राथमिक मेमोरी जो कंप्यूटर को चाहिए, एक सेकेंडरी मेमोरी होती है, द्वितीयक मेमोरी कहते हैं जिसे ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहते हैं हम। तो पहली यानी प्राथमिक मेमोरी कौन सी होती है? रैम और ROM. आपको दिमाग में आएगा अच्छा रैम और रैम नाम सुना है। कई बार क्या होता है कि कंप्यूटर की स्पीड कम होती है तो हम कहते हैं कि इसमें रैम डलवानी पड़ेगी, लेकिन हमको ऐसा लगता है कि रैम से स्पीड बढ़ती है। रैम से स्पीड नहीं बढ़ती दोस्तों, रैम से स्पेस बढ़ता है। क्यों? क्योंकि जो भी काम, जो भी इंस्ट्रक्शन आप करोगे उसको होल्ड करने का काम रैम करता है, यानी आपकी प्राथमिक मेमोरी करती है।
गति तेज होना या स्पीड तेज होना डिपेंड करता है आपके प्रोसेसर पर कि आपने प्रोसेसर कौन सा लिया। इसीलिए हम मार्केट से अच्छे प्रोसेसर वाले या हाई क्वालिटी वाले जिनकी स्पीड तेज हो वो सीपीयू लेते हैं। सीपीयू का मतलब प्रोसेसर लेते हैं, यानी कंप्यूटर लेते हैं। तो रैम हमेशा स्पेस को बढ़ाता है, स्पीड को नहीं, तो ये ध्यान रखना। स्टैटिक रैम, डायनामिक रैम, एक होता है हमारे पास ROM. ROM कई नाम से आते हैं, जैसे एक तो आता है E ROM, P ROM, full form आगे बताएंगे आपको। एक होता है ईपी ROM, एक होता है ई ई पी ROM. इनके फुल फॉर्म पूछ लिए जाते हैं। ये, ये आपके मोबाइल के अंदर इस टेक्नोलॉजी का यूज होता है। Electronically erasable programmable read only memory, electronically erasable programmable read only memory, programmable read only memory. और यहां होता है electronic programmable read only memory. तो ये कुछ नाम है जो आपको याद रखने, इनकी फुल फॉर्म में लिखा दूंगा, लेकिन ये टेक्नोलॉजी मोबाइल में यूज होती है। आप करते हैं ना मोबाइल में, जिस डाटा को सेलेक्ट किया वही डिलीट होता है, तो ये टेक्नोलॉजी है, ठीक है। तो electronically erasable programmable read only memory, जिस डाटा को आप क्लिक करेंगे वही हटेगा, लेकिन इसमें पावर की जरूरत पड़ती है, बैटरी की जरूरत पड़ती है, तो इलेक्ट्रॉनिकली हम इसको कहते हैं electronically erasable programmable read only memory. तो ये तो थे हमारे प्राथमिक मेमोरी, इसको मेन मेमोरी कहते हैं। यह है ऑक्सिलरी मेमोरी, जिसमें हम हार्ड डिस्क को पढ़ते हैं। किसको पढ़ते हैं? हार्ड डिस्क को। द्वितीयक मेमोरी है। और जितनी भी हमारी पेन ड्राइव है, एसएसडी है, सीडी है, ये सारे क्या है? ये सारे के सारे द्वितीयक मेमोरी में आते हैं, क्योंकि ये भी डेटा को स्टोर करते हैं। फ्लोपी भी क्या करती है? डेटा को स्टोर करती है, कम मात्रा में करती है, अलग बात है, इसलिए प्रचलन से बाहर होगी। हार्ड डिस्क हमारे पास ऐसा एक कंपोनेंट है मेमोरी का जो बहुत असीमित मात्रा में, मतलब यूं कहें कि आजकल यूनिट आ चुकी है मेमोरी की इतनी, जो, अ, जियो बाइट तक भी जाती है। जियो बाइट आज की मैक्सिमम मेमोरी यूनिट है, तो बहुत सारा डाटा यानी असीमित डाटा भी आजकल हार्ड डिस्क में स्टोर होता है। ये हम पर डिपेंड करता है कि एक टीबी, दो टीबी या जीबी की लगाएं, या जीबी का मतलब जियोप बाइट वाली लगाएं जो आज की अधिकतम मेमोरी है, तो ये हम पर डिपेंड करता है। एसडीडी का पूरा नाम हार्ड डिस्क ड्राइव है। एचडीडी का पूरा नाम क्या है? हार्ड डिस्क ड्राइव है।
एक सेकेंडरी मेमोरी में आपको लिख देता हूं एसएसडी, इसका पूरा नाम पूछा गया है। एसएसडी का फुल फॉर्म होता है solid state drive, solid state drive. अगर कोई आपसे ये पूछे कि एसएसडी तेज होती है, फास्ट होती है काम करने में, या हार्ड डिस्क तेज होती है, तो मेरा सीधा सा जवाब होगा कि सॉलिड स्टेट ड्राइव यानी एसएसडी आने वाले समय में इसी का सबसे ज्यादा यूज होगा, हो रहा है और आगे होगा। एक तो ये लाइट वेटेड है, कंप्यूटर इससे हल्का हो जाता है, इसमें वजन ज्यादा होता है, भारी रहता है, इसकी स्पीड कम है, इसकी स्पीड ज्यादा है। तो ये लिखें आप, ये लिखें, उसके बाद बात करते हैं आगे थोड़ा सा। बात करते हैं आगे कि सर ये जो आपने नाम लिखा है मुझे कि रैम क्या होता है, तो मैं आपको इसके बारे में बता दूं कि रैम की फुल फॉर्म होती है random, random access memory, random access memory, random access memory. फिर मैंने बताया था कि रैम में दो तरह की रैम होती है, एक तो एस रैम मतलब स्टैटिक रैम, बिल्कुल बताया सर आपने। फिर बताया डायनामिक रैम जी। अब सवाल ये आया हुआ है कि एस रैम और डी रैम में सबसे तेज रैम कौन सी होती है? What type of RAM is fastest between both RAM? तो दोनों में जो फास्ट होती है वो स्टैटिक रैम होती है। तो इसमें लिख ले static RAM, static RAM, static RAM dynamic RAM से फास्ट होती है। ये की पॉइंट लिखा रहा हूं, यहां से सवाल बन जाते हैं, एग्जाम में आपको देखने को मिले होंगे। से फास्ट होती है।
फिर बात करते हैं ROM की। अभी अभी बताया था read only memory, full form नहीं लिखाई थी तो ये लीजिए, रीड ओनली मेमोरी। आपका ROM जो है एक पॉलिसी पर काम करता है, वो है वर्म। इसमें जो टेक्निक यूज की जाती है, मैकेनिज्म यूज किया जाता है, टेक्नोलॉजी यूज की जाती है, ROM किस पॉलिसी पर काम करता है? तो ROM आपका worm, W O R M policy पर काम करता है। किस पर काम करता है? वर्म पॉलिसी पर। वर्म पॉलिसी पर कार्य करता है। तो मैंने एक बात बताई थी कि रैम क्या होता है, जैसे दो जीबी चार जीबी आप बढ़ाते हैं, आपके मोबाइल में भी आता है चार जीबी रैम, चौंसठ जीबी ROM, है ना। तो रैम वो है, ROM क्या है आपका हार्ड डिस्क के रूप में यूज होती है मोबाइल में, लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर आपके हार्ड डिस्क के रूप में यूज नहीं होती। ये कंसेप्शन है कि ये परमानेंट मेमोरी है, ये टेम्परेरी मेमोरी है। आगे बात करेंगे हम। तो ROM के बारे में हम लिख रहे हैं कि रीड ओनली मेमोरी है और ये वर्म पॉलिसी पर काम करता है। और वर्म पॉलिसी की फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है, इसकी फुल फॉर्म होती है और फुल फॉर्म क्या होती है? फुल फॉर्म होती है राइट वंस, मतलब लिखा एक बार ही जाएगा, that called write once, but आप पढ़ सकते हैं बार बार, तो read many, write once and read many. आपने देखा होगा कि जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हैं, चालू करते हैं, तब आप उसमें कुछ भी नहीं करते और उसमें एक नंबरिंग चलती है। It means वहाँ पर ROM अपना काम कर रहा है, उसके अंदर पहले से कुछ चीजें फिक्स है। ROM में आप कोई भी एडिटिंग नहीं कर सकते। जब आपके मशीन को यानी कि कंप्यूटर को बनाया जाता है तभी उसमें ROM डाला जाता है। और ROM की मैन्युफैक्चरिंग में जो ROM में प्रोग्रामिंग है, डेटा जो है वो एक बार ही डाला जाता है और वो एक बार प्रोग्रामर के थ्रू ही डाला जाता है, उसके बाद ROM में डाटा नहीं डाला जाता। तो ROM में डाटा, ROM में डाटा प्रोग्रामर के द्वारा डाला जाता है।
प्रोग्रामर के द्वारा फीड किया जाता है, स्टोर किया जाता है या प्रोग्राम किया जाता है, प्रोग्राम किया जाता है। अब सर ये प्रोग्रामर नाम क्या है? तो कई बार आया है कि सॉफ्टवेयर बनाने का काम कौन करता है, तो सॉफ्टवेयर बनाने का काम प्रोग्रामर करता है। कुछ लोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर क्लिक करके आते हैं, गलत है। मैनली इस काम को प्रोग्रामर संभालता है, जिसका काम है कोडिंग का, प्रोग्राम बनाने का। सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो होता है वो कई कामों में इन्वॉल्व रहता है, वो मैनेजमेंट में भी रहेगा, वो प्रोग्रामरों को, अ, उनसे बातचीत करने में, कम्युनिकेशन में भी रहेगा, वो प्रोग्राम बनवाने में भी रहेगा, वो उनके गलतियों को सुधारने में भी रहेगा, है ना, अ, वो डीकोड करने में भी रहेगा, उसको कोडिंग करने में भी उनके साथ रहेगा, और भी मैनेजमेंट जैसे सारे कामों को देखता है। तो इसलिए वो एक काम में इन्वॉल्व नहीं होता। तो इसके लिए परफेक्ट जो आदमी होता है उसको हम प्रोग्रामर कहते हैं। प्रोग्राम बनाने वाला कौन होता है? प्रोग्रामर होता है। लिखे आप इसको। अब आ जाते हैं हम सेकेंडरी मेमोरी पर। किस पर आ जाते हैं? सेकेंडरी मेमोरी पर। सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है? इसको हम बोलते हैं द्वितीयक मेमोरी। क्या बोल देते हैं? द्वितीयक मेमोरी। और यहां हम बात कर रहे होते हैं, और यहां हम बात कर रहे होते हैं हार्ड डिस्क की, H D D, hard disk drive. अच्छा, ये डिस्क वाला भी एक प्रोग्राम, अ, प्रॉब्लम ही है लोगों को कि डिस्क का मतलब क्या है। तो जैसे यहां पर हार्ड डिस्क, ये डिस्क ये वाला है ड्राइव, है ना। द्वितीयक मेमोरी में आपके एसएसडी भी आ जाती हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव, आपका सीडी भी आ जाता है। तो ये डिस्क अलग है, इसका नाम होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, कॉम्पैक्ट डिस्क, लेकिन डिस्क ये वाला, ये कंफ्यूज नहीं रहना, यहां के वाला है और यहां सी वाला है। ये ऑप्टिकल मेमोरी है, इसको आगे पढ़ेंगे, ऑप्टिकल मेमोरी है। सीडी हो गया आपका, पेन ड्राइव हो गया, ये सभी क्या हैं? द्वितीयक मेमोरी के ही उदाहरण हैं। लेकिन ये फ्लैश मेमोरी में भी काउंट होता है। फ्लैश मेमोरी का मतलब इसे सीपीयू से कनेक्ट करो, डाटा लो, हटा दो, कोई फर्क पड़ने वाली बात नहीं है। तो that called of That type of pen drive is called flash memory. Flash memory कहा जाता है। तो इसके बारे में लिखें। ये जितने भी आप, अ, मेमोरी यूनिट या मेमोरी मीडियम जिनको हम कह सकते हैं pen drive, floppy disk. Floppy disk आजकल प्रचलन में नहीं है। फ्लोपी डिस्क, ये डिस्क कौन सी है? ये वाली के वाली है। लेकिन सीडी हो गया, सीडी आर हो गया, कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। आर का मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। ये नाम पूछे हुए हैं इसलिए मैं आपको बता देता हूं। कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल, रिकॉर्ड कर सकते हैं इसके अंदर, राइट नहीं कर सकते, मतलब एक बार राइट कर दिया उसके बाद काम में नहीं ले सकते। इसमें भी वंस रीड और वंस राइट रीड मैनी वाली पॉलिसी यूज होती है। ऐसी चीजें जिनमें एक बार डाटा डाला जाता है उसके बाद आप उसको पढ़ सकते हैं, डाटा फीड नहीं किया जा सकता, उनमें वर्म पॉलिसी यूज की जाती है, डब्ल्यू ओ आर एम, जिसको हमने पिछली सीट में डिस्कस किया। इसमें भी ऐसा ही है कि हमारी सीडी जो होती हैं, जो रिकॉर्डेबल होती हैं, उनको हम एक बार हमारे थ्रू भी कर सकते हैं, डाटा उसमें लिया जा सकता है, उसके बाद डाटा नहीं लिया जा सकता। लेकिन एक होती है C D R W, C D R W rewritable, बार बार आप उसमें काम कर सकते हो, उसमें से डाटा हटाया, वापस डाल दिया, जरूरत पड़ी दोबारा उसमें ऐड कर लिया या बर्न कर लिया, रीड कर लिया, राइट कर लिया, उसके बाद दोबारा। इसका मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, इसका मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, कॉम्पैक्ट डिस्क, और ये डिस्क ये वाला है, read and write, read write, पढ़ भी सकेंगे तो दोबारा लिख भी सकेंगे। आर का मतलब केवल रिकॉर्डेबल है, केवल लिख सकते हो, आ, केवल पढ़ सकते हो, लिख नहीं सकते। इसमें आप लिख भी सकते हो और बार-बार पढ़ भी सकते हो, उसके अंदर काम कर सकते हैं। इट मीन्स इरेज किया, दोबारा उसमें राइट कर दिया, जरूरत नहीं है तो दोबारा उसको डिलीट कर दिया, हटा दिया, क्लीन कर दिया, उसके बाद दोबारा उसमें आपने राइट कर लिया, यानी लिख लिया, डाटा ले लिया। नोट करें इसको।
अब बात करते हैं, देखिए कि हमारा जो रैम है यानी कि प्राथमिक मेमोरी है, प्राथमिक मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी, प्राथमिक मेमोरी का मतलब समझ गए होंगे, रैम और ROM. प्राथमिक मेमोरी सीपीयू से सीधे जुड़ा हुआ होता है, सीपीयू से सीधा कनेक्ट होता है, सीधा कनेक्ट होता है, सीधा कनेक्ट होता है, क्योंकि यह कंप्यूटर की मेन मेमोरी है, क्योंकि यह कंप्यूटर की मेन मेमोरी है, क्योंकि यह कंप्यूटर की कंप्यूटर की मेन मेमोरी होती है। ठीक है। और आपकी जो सेकेंडरी मेमोरी होती है वो सीधे नहीं जुड़ी होती है, लेकिन हार्ड डिस्क को मास स्टोरेज भी कहते हैं, एचडीडी को मास स्टोरेज। पूछ लिया, पूछा हुआ है ये सवाल कि मास स्टोरेज किसको कहते हैं, तो आपकी जो हार्ड डिस्क है वो मास स्टोरेज में काउंट होती है, इसमें आप बहुत ज़्यादा डाटा कंपैरेटिवली अदर मीडियम, दूसरों की तुलना में ज़्यादा डाटा यहाँ स्टोर कर सकते हैं, तो एचडीडी को मास स्टोरेज भी कहा जाता है, मास स्टोरेज भी कहा जाता है भाई। लीजिए, अब बात यह है कि आपकी मेमोरी काम क्यों आती है, तो इसके बारे में लिखें। कंप्यूटर में मेमोरी, कंप्यूटर में मेमोरी का प्रयोग, कंप्यूटर में मेमोरी का प्रयोग डाटा तथा अनुदेशों, अनुदेशों का मतलब इंस्ट्रक्शन, अनुदेशों को स्टोर करने के लिए, लिए किया जाता है। ओके, मतलब मेमोरी का काम क्या है कि डेटा, डेटा यानी कुछ भी काम कर रहे हैं और जो इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन का मतलब जैसे मैंने सेव पर क्लिक किया, ये इंस्ट्रक्शन है उसके लिए, सेव पर क्लिक किया, ओपन पर क्लिक किया, या इवन मैं अगर अपना नाम भी टाइप कर रहा हूं, मैंने कोई भी अल्फाबेट टाइप कर रहा हूं, वो भी उसके लिए क्या है, एक इंस्ट्रक्शन है। तो पहले वो इसको स्टोर करेगा, स्टोर करने के बाद अगर मैं चाहूं कि इसे सेकेंडरी मेमोरी में ले जाए तो वो इसके लिए भी काम करता है। तो इसका मतलब आपका जो, अ, कंप्यूटर में मेमोरी का प्रयोग क्या है, डाटा का और तथा अनुदेश। अनुदेशों का मतलब होता है इंस्ट्रक्शन। जो भी आप कंप्यूटर को दे रहे हैं वो इंस्ट्रक्शन होते हैं, या तो डाटा होता है या इंस्ट्रक्शन होता है। डाटा का मतलब कंप्यूटर के लिए हर चीज डाटा है। इंस्ट्रक्शन का मतलब कोई कमांड, इंस्ट्रक्शन का मतलब अगर हम सीधे तौर पर समझे तो कमांड या आदेश, क्योंकि जब तक आप कहेंगे नहीं कंप्यूटर काम करेगा नहीं। तो आपको यानी कि ऑपरेटर को, यूजर को कोई काम यानी कोई कमांड देनी होगी जिसके लिए वो काम करे। तो सीधी सी बात है कि इंस्ट्रक्शन को और कमांड या आदेशों को स्टोर करने के लिए किया जाता है। मेमोरी टेम्परेरी भी होती है, memory temporary, R A R Y, R A R Y, temporary तथा परमानेंट, परमानेंट दोनों प्रकार की होती हैं, होती हैं, जिसमें रैम टेम्परेरी मेमोरी है। रैम क्या है? टेम्परेरी मेमोरी है जो डाटा को होल्ड करती है, डाटा को या आदेशों को स्टोर करती है, परंतु बिजली या इलेक्ट्रिसिटी, बिजली जाने के बाद, बिजली जाने के बाद यह अपना डाटा लॉस कर देती है, यह अपना डाटा लॉस कर देती है, मतलब खो देती है। इसीलिए इसको टेम्परेरी मेमोरी कहते हैं। देखो क्या होता है ना कि अगर एक सेकंड के लिए भी लाइट चली गई, आपका कंप्यूटर बंद हो गया, तो जो भी आप काम पाँच घंटे से सात घंटे से कर रहे थे, जो भी इंस्ट्रक्शन दे रहे थे, वो कहीं ना कहीं स्टोर हो रहे थे। और वो कहाँ हो रहे थे? रैम में हो रहे थे। क्योंकि ROM तो परमानेंट है, लेकिन वो कुछ भी आपसे नहीं लेता। लेकिन उसमें जो बूट स्ट्रैप है, जो लोडिंग अनलोडिंग का काम है, जिसमें बायोस चलता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, वो सारा कुछ ROM में स्टोर किया जाता है कि आपकी जो बेसिक इनपुट आउटपुट जो डिवाइसेस है वो कनेक्ट हैं कि नहीं है, उसका काम ये होता है, उसमें वही प्रोग्रामिंग फीड की हुई होती है। कोई चीज़ को बूट करवाना हो, कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो हम कहते हैं ना कि जब कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो वो हाथों हाथ नहीं चलता, ऑन करने के बाद वह कुछ समय लेता है, उसके बाद विंडो आती है, ग्राफिक आता है हमारे सामने, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम का एक व्यू सामने आता है। तो वो बीच का जो काम है वो बूटिंग ही है, है ना, वो बेसिक इनपुट आउटपुट का सिस्टम का काम है, उसमें लोड होना होता है, फिर वह ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करता है, ये सारा काम उसी का होता है। रैम में जाता है बाकायदा, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो तो रैम में जाता है, लेकिन ROM का काम होता है खुद को याद करना, जो प्रोग्रामिंग की गई है उसके अकॉर्डिंग काम करना। उसके बाद वह रैम को एक्टिव कर देता है और फिर आपकी सेकेंडरी मेमोरी से आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करता है। क्योंकि अगर रैम नहीं होगा तो कुछ काम नहीं होगा। आप चाहे वर्ड में काम कर रहे हैं, चाहे आप एक्सेल में काम कर रहे हैं, चाहे आप पेंटिंग बना रहे हैं, इवन कोई भी काम कर रहे हैं आप, तो वो पहले रैम में जाके लोड होगा। इसीलिए तो हम कहते हैं ना कि रैम ज़्यादा चाहिए होता है, क्योंकि आजकल इतने अच्छे अच्छे गेम्स आ गए हैं जो हैवी कंट्रास्ट के साथ आते हैं, या यूँ कहें कि उनमें क्वालिटी ज़्यादा होती है, तो उनके जो आकार है, उनका साइज जो बढ़ जाता है, और उस बढ़ी हुई साइज को होल्ड करने के लिए रैम का भी स्पेस ज़्यादा होना चाहिए। तो इसीलिए रैम की रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है। इसको नोट करें। आगे इसमें पढ़ते हैं कि रैम तथा ROM, रैम तथा ROM सेमीकंडक्टर मेमोरी है। ये सवाल भी पूछे जाते हैं कि जो मेन मेमोरी है, प्राथमिक मेमोरी है, चाहे वो रैम हो चाहे ROM हो। जब हम प्राथमिक मेमोरी की बात करेंगे तो रैम तथा ROM दोनों की बात करेंगे और दोनों ही सेमीकंडक्टर मेमोरी है। सेमीकंडक्टर क्यों है? क्योंकि इसमें आईसी का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इनमें क्योंकि इनमें आईसी, आईसी का फुल फॉर्म पता होगा आपको, इंटीग्रेटेड सर्किट, इंटीग्रेटेड सर्किट। इसका आविष्कार किसने किया था? जे एस किल्बी ने। 2000 में उनको फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है। तो आईसी का प्रयोग किया जाता है और आईसी क्या है? एक सेमीकंडक्टर मेमोरी है, किया जाता है। आईसी एक, आईसी एक सेमीकंडक्टर मेमोरी है, सेमी अर्धचालक धातु जिसको बोलते हैं, सेमीकंडक्टर कंडक्टर मेमोरी है। और यह आईसी से मिलकर बना होता है, तो इसलिए इसको सेमीकंडक्टर मेमोरी भी कह दिया जाता है। अब बात बताएँ, प्राथमिक मेमोरी की स्पीड तेज होती है, ये बात भी हम कर रहे थे कि जितनी भी प्राथमिक मेमोरी है, ये वाली प्राथमिक मेमोरी, पूछ लिया जाता है कि स्पीड किसकी तेज है, प्राथमिक मेमोरी की स्पीड तेज है कि द्वितीयक मेमोरी की स्पीड तेज है। तो जब मेन मेमोरी है, सीपीयू से सीधा कनेक्ट है, तो ऑब्वियसली रैम तथा ROM यानी प्राथमिक मेमोरी की स्पीड तेज होती है। क्या होती है? तेज होती है। जबकि, जबकि सेकेंडरी मेमोरी सुस्त होती है, सेकेंडरी मेमोरी स्लो होती है। सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है हमारी? स्लो होती है। अब तीन तरह के एक्सेस भी हमसे पूछे जाते हैं कि जैसे रैंडम एक्सेस मेमोरी है, सिक्वेंशियल एक्सेस क्या होता है, रैंडम एक्सेस क्या होता है। तो मैं आपको बता दूँ इसके बारे में कि एक तो होता है हमारा रैंडम एक्सेस मेमोरी, जहाँ क्या होता है कि अगर आप डाटा दे रहे हैं और डाटा प्राप्त कर रहे हैं, उन दोनों में एक ही समय लगे, अ, जिसमें हम क्या कह सकते हैं कि डेटा को राइट करने में तथा आपने राइट किया, लिखा, उसमें भी जो समय लगा और फिर आपको जरूरत पड़ी, जरूरत पड़ने पर वापस प्राप्त करते हैं हम, तथा जरूरत पड़ने पर रिट्रीव करते हैं या प्राप्त करते हैं, प्राप्त करने में बराबर समय लगे, इक्वल टाइम लगता है, कम ज्यादा नहीं लगता, इक्वल समय लगता है, उसे रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। उसे रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। उसे रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। नोट करें, उसके बाद सीट को चेंज करते हैं। अभी बात करते हैं हम sequential, sequential S E Q U I, sequential access memory. पूछ लिया जाता है सिक्वेंशियल एक्सेस क्या है? एक मेमोरी ही है जिसमें से आप ये चीजें निकालते हैं। सिक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी का मतलब होता है आपको क्रमानुसार डाटा प्राप्त करना होता है।
अर्थात जैसे कोई गाना किसी सीडी में सात नंबर पर है, सात नंबर पर है, तो आपको पहले गाने से शुरू करना पड़ेगा, पहले गाने से शुरू करना पड़ता है, तभी आप सेवंथ सॉन्ग को एक्सेस कर सकते हैं, यानी प्राप्त कर सकते हैं। एक्सेस का मतलब वहाँ तक पहुँचना, प्राप्त करना। सॉन्ग को एक्सेस कर सकते हैं। If you want seventh number song, then you firstly listen first number song, then you listen second, third, fourth, fifth, then you reach on seventh number song. That called sequential access. तो मैंने आपको बोला कि अगर आप सातवें नंबर को गाने को चाहते हैं तो आपको पहला गाना सुनना पड़ेगा, दूसरा सुनना पड़ेगा, तीसरा। आजकल ये टेक्नोलॉजी हम देखने को नहीं मिलती है। आजकल तो हम डायरेक्ट एक्सेस करते हैं कि सात नंबर, आठ नंबर टीवी चला रहे हैं आप और आपको 112 नंबर चैनल पर जाना है तो आप डायरेक्ट 112 दबाएँ और रीच कर सकते हैं, यानी कि एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन ये भी एक टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू डाटा प्राप्त किया जाता था। आजकल ये टेक्नोलॉजी बहुत पीछे छूट चुकी है। तो ये कहाँ होता है? जैसे आपकी मैग्नेटिक टेप होती है, आपने वो चौकोर जिसको बोलते हैं यूँ इस प्रकार से होती थी, है ना, और इसके अंदर यहाँ रिबन लिपटा रहता था इस प्रकार से, तो इसको हम बोलते थे टेप। क्या बोलते थे? टेप। मैग्नेटिक टेप, ये इसका उदाहरण है, ये एक उदाहरण है। ये क्या है? सिक्वेंशियल एक्सेस का उदाहरण है। किसका है? सिक्वेंशियल एक्सेस का। इसके बाद डायरेक्ट एक्सेस आ गया। Direct access memory, direct access memory, सीधा सीधा पहुँचना, मतलब जहाँ जाना चाह रहे हैं, जो लाना चाह रहे हैं, सीधा पहुँचना। सीधा पहुँचना को डायरेक्ट एक्सेस कहते हैं। सीधा पहुँचना या पहुँचने को डायरेक्ट एक्सेस कहते हैं।
तो ये तीन तरह के एक्सेस होते हैं। रैंडम एक्सेस मेमोरी मतलब आपने डाटा दिया और डाटा प्राप्त किया, उसमें दोनों में समय इक्वल लगा, that called random access memory. Sequential access का मतलब होता है आपको क्रमानुसार आगे बढ़ते हुए डाटा को प्राप्त कर कर लाना होता है। अगर आप चाहते हैं कि मैं डायरेक्ट वहीं पहुंच जाऊं जो मुझे चाहिए, तो इसके लिए आपको डायरेक्ट एक्सेस इस टेक्नोलॉजी को अपनाना होता है। तो आजकल ये, ये टेक्नोलॉजी होती है सारी जगह, नोट करें इसको। अब यहां बात करते हैं, देखिए कि जैसे मेमोरी की जरूरत पड़ती है कंप्यूटर को, मेमोरी की जरूरत पड़ती है तो मेमोरी की जरूरत पड़ती है, वो डाटा को किसमें सेव करता है? तो हमको पता है कि हमारा कंप्यूटर तो केवल जीरो और वन बाइनरी नंबर या बिट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? बिट। हमारा कंप्यूटर डाटा को जीरो वन में समझता है, बिल्कुल सर समझता है, जिसे, जिसे बाइनरी नंबर भी कहा जाता है, नंबर भी कहा जाता है, बाइनरी नंबर भी कहा जाता है, या यूँ कहें इसे क्या कहा जाता है? बिट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बिट कहा जाता है। मतलब हमारा कंप्यूटर जो है वो मेमोरी में डाटा को स्टोर बिट के रूप में करता है, या इसके आगे ही लिख देते हैं हम, बिट में डाटा को स्टोर करता है, बिट में डाटा को स्टोर करता है, चाहे वो कोई भी इंस्ट्रक्शन हो, चाहे वो फर्स्ट मेमोरी के लिए हो, चाहे वो सेकेंडरी मेमोरी के लिए, उसको वो बिट में स्टोर करता है। पूछ लिया जाता है कि बिट का फुल फॉर्म क्या है, गौर करें यहां पर, बिट का फुल फॉर्म बिट का फुल फॉर्म है हमारे यहाँ बाइनरी डिजिट। इसका फुल फॉर्म क्या है? Binary digit, binary number, binary digit. इसका full form binary, B I T का मतलब डिजिट से है, बाइनरी डिजिट है। अब एक बात आप सुने कि जब हमको ये पता है कि ये जीरो और वन में स्टोर करता है तो कहीं तो रखता होगा इसको ले जाकर, तो जिसको इसको याद रहे इस, इसने अपने हिसाब से एक एड्रेस बना रखा होता है, हर चीज का एक एड्रेस होता है कि कहाँ गया, कहाँ से लाना है। तो जो डाटा जहाँ रखा जाता है, डाटा रखने के लिए फ्लिप फ्लॉप, फ्लिप फ्लॉप का प्रयोग किया जाता है। ये एक जगह का नाम है जहाँ डाटा छोड़ा जाएगा, का प्रयोग किया जाता है। जहाँ, जहाँ का मतलब लोकेशन, जहाँ डाटा स्टोर किया जाता है, जहाँ डाटा स्टोर किया जाता है। अभी मैंने बताया कि जीरो और वन बाइनरी डिजिट है, इसी के रूप में वह डाटा को स्टोर करता है, लेकिन कहाँ करता है, किस जगह रखता है, वो गोदाम कहाँ है, वो जगह कहाँ है, तो वो कहता है कि उस जगह का नाम है फ्लिप फ्लॉप का प्रयोग किया जाता है जहाँ डाटा स्टोर किया जाता है। इसका मतलब तो सर हमको बहुत ज़्यादा फ्लिप फ्लॉप की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि जीरो और वन के रूप में, जीरो और वन का मतलब होता है, जीरो और वन का मतलब है हर इंस्ट्रक्शन को या तो जीरो या वन या जीरो या वन या वन वन जीरो जीरो या वन, मतलब जैसे भी आप समझते हैं, केवल जीरो और वन ही हो बाइनरी डिजिट कहलाती है। जीरो का मतलब ऑफ होता है और वन का मतलब ऑन होता है। इंस्ट्रक्शन ऑफ एंड ऑन को दर्शाता है। जीरो का मतलब ऑफ होता है, मैं आपको बता दूँ फिर यहाँ पर इंस्ट्रक्शन ऑफ होता है और एक का मतलब होता है इंस्ट्रक्शन ऑन। ये थोड़ी डीप बातें हैं तो आपको थोड़ा चलते चलते बता रहे हैं। डाटा स्टोर किया जाता है और जहाँ डाटा स्टोर किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? फ्लिप फ्लॉप कहा जाता है। इसका मतलब हमारे पास हमारी मेमोरी में बहुत सारे फ्लिप फ्लॉप बनाने पड़ेंगे। तो दो या दो से अधिक, टू और मोर देन टू, दो या दो से अधिक फ्लिप फ्लॉप के कलेक्शन को, फ्लिप फ्लॉप के कलेक्शन को, कलेक्शन का मतलब यूनिट को, REGISTER कहते हैं। ये नाम बहुत बार पूछा है, बहुत फेमस नाम है ये, REGISTER कहा जाता है। तो REGISTER को बताने के लिए ये बताना जरूरी था, REGISTER कहा जाता है। सुना होगा REGISTER क्या है। REGISTER भी एक मेमोरी है और सबसे फास्ट मेमोरी है। इसको ये कहा जाता है कि कंप्यूटर की सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी है? REGISTER है, चाहे किसी के भी मुकाबले में। अगर आप पूछें कि सर CACHE MEMORY और REGISTER में सबसे तेज कौन सा है, तो मैं आपको यही कहूँगा कि REGISTER है। कैश भी है, लेकिन जब बात REGISTER के साथ अड़ने की आ जाएगी, जब तुलना कंपैरिजन REGISTER के साथ होगा, तो no doubt register is the fastest memory in the computer. तो फास्टेस्ट मेमोरी कौन सी है? REGISTER है। दो से दो या दो से अधिक फ्लिप फ्लॉप के कलेक्शन को REGISTER कहा जाता है। REGISTER कंप्यूटर की सबसे तेज मेमोरी है। REGISTER सबसे तेज मेमोरी है, इसीलिए इस, इसे मेन मेमोरी में रखा जाता है। तेज मेमोरी है, नोट करें इसको। I hope आपको सारी चीज़ समझ आ रही है। बहुत ही वेल एंड डिसेंट तरीके से मैं सारी चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आपने चीज़ें पहले भी पढ़ी होंगी और कुछ फ़र्क देखने को मिल रहा होगा कि या फिर वो चीज़ें दोबारा रिकॉल हो रही हैं कि हाँ ऐसा ऐसा बताया था, ये चीज़ इससे जुड़ी होती है, ये काम इसके थ्रू होता है। तो आगे अब देखते हैं। अभी मैंने आपसे पूछा कि एक तो होता है हमारा REGISTER, एक होता है हमारा कैशे, CACHE MEMORY. REGISTER और कैशे दोनों ही फास्ट मेमोरी होती हैं, दोनों ही फास्ट मेमोरी होती हैं। तो REGISTER जो होता है वो हमारा सीपीयू में होता है, REGISTER सीपीयू में होता है।
ठीक है, कभी आपने सुना होगा कि सीपीयू कभी भी फ्री नहीं बैठता, यानी इडल नहीं रहता। सीपीयू कभी भी इडल नहीं रहता है because of इन दोनों की वजह से। उसे डाटा या तो REGISTER से मिलता रहेगा या कैशे से मिलता रहेगा, या फिर ये रैम के पास जाएँगे, रैम के पास नहीं होगा तो वो हार्ड डिस्क के पास जाएगा। इसी प्रकार से डाटा मिलता है, हार्ड डिस्क से मिलेगा तो वो पहले रैम को देगा, रैम CACHE MEMORY को देगा, CACHE MEMORY REGISTER को देगी और REGISTER फिर सीपीयू को दे देता है। तो ये प्रोसेसर आपस में, प्रोसेसिंग आपस में चलती रहती है, इसीलिए सीपीयू कभी भी इडल, इडल का मतलब फ्री, कोई भी प्रोग्राम उसके पास ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। उसके पास काम हमेशा चलता रहेगा, वो हमेशा बिजी रहेगा। इसीलिए कहते हैं कि सीपीयू कभी भी इडल नहीं रहता। REGISTER सीपीयू में होता है, CACHE MEMORY फास्ट मेमोरी है, नो डाउट फास्ट मेमोरी है, लेकिन किसी और की तुलना में। लेकिन अगर बात की जाए REGISTER और कैशे में, तो यहां लिख लीजिए REGISTER तथा CACHE MEMORY में REGISTER तेज मेमोरी होती है, REGISTER फास्ट मेमोरी होती है, फास्ट मेमोरी होती है। अगर सीपीयू को डाटा चाहिए होता है तो सीपीयू को डाटा चाहिए होता है तो ये प्रोसेस होता है कि सीपीयू पहले REGISTER से मांगेगा डाटा कि मुझे काम करने के लिए डाटा दो। REGISTER के पास भी नहीं है तो वो CACHE MEMORY को भेजेगा कि इससे लो, CACHE MEMORY के पास जाएगा। कैशे के पास भी नहीं है तो ये फिर जाता है रैम के पास, और रैम के पास नहीं है तो फिर ये जाता है सेकेंडरी मेमोरी यानी हार्ड डिस्क के पास। अब डाटा मिलेगा, डाटा मिला मान लो यहाँ, तो वो पहले पहुंचेगा। अगर मान लो सीपीयू ने रिक्वायरमेंट महसूस की तो डाटा इससे मांगा जाएगा, ये जाएगा इसके पास, ये जाएगा इसके पास और ये जाएगा इसके पास। मान लो डाटा मिल गया तो ये देगा पहले रैम को। ये प्रोसेस है जिसको बोलते हैं MIS, management information system. आप डायरेक्ट नहीं जा सकते हैं, आपके लिए जो चीजें बनाई गई हैं स्टेप बाय स्टेप आप उन्हीं को कह सकते हैं। तो सेकेंडरी मेमोरी देगा रैम को, रैम देगा CACHE MEMORY को, कैशे देगा REGISTER को, REGISTER देगा सीपीयू को। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि REGISTER, REGISTER सीपीयू के नजदीक होता है और CACHE MEMORY RAM के नजदीक होता है। CACHE MEMORY जो होता है वो रैम के नजदीक होता है, सीपीयू जो होता है वो REGISTER के नजदीक होता है। तो ये प्रोसेस है डाटा को लाने का। और यहां पर लाइन लिख लीजिए, CPU सीपीयू कभी भी इडल नहीं रहता, आइडल नहीं होता है, इडल होता है, इडल नहीं रहता, नहीं रहता अर्थात फ्री नहीं रहता, अर्थात फ्री नहीं रहता। इसको डाटा चाहिए ही चाहिए और इसको डाटा देने का काम ये लोग करते हैं, जिसके पास नहीं है आगे से आगे रिक्वायरमेंट देते रहते हैं। अब ये काम इतना फास्ट होता है कि हमको बिल्कुल भी पता ही नहीं चलता है। तो अर्थात फ्री नहीं रहता, हमेशा बिजी रहता है, हमेशा क्या रहता है? बिजी रहता है, हमेशा बिजी रहता है, कभी भी फ्री नहीं बैठता है सीपीयू, उसको काम, अ, मिलता ही रहता है। इसीलिए कभी भी वो अपने रिजल्ट में एरर नहीं डालता। इसीलिए हम उसमें इतना बिलीव करते हैं, कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी को पढ़ रहे हैं, आगे उसमें सुधार हो रहा है, उसमें एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डाल रहे हैं। और कोई भी सेक्टर, वाहिद कोई भी एक सेक्टर ऐसा नहीं है कि छूट गया हो जहां कंप्यूटर यूज नहीं लिया जा रहा हो। और आपकी बात करें कि सीपीयू किसको कह रहे हैं हम यहाँ, तो सीपीयू हमारा प्रोसेसर है। सीपीयू का मतलब यहाँ किससे है? सीपीयू का मतलब प्रोसेसर से है। और क्या आपको ये पता है कि इंडिया का पहला स्वदेशी प्रोसेसर कौन सा है? इंडिया ने प्रोसेसर बना लिया है, बहुत समय हो गया है। कौन सा है? तो प्रोसेसर है इंडिया का, मेड इन इंडिया, शक्ति। उसने उसका नाम क्या रखा है? शक्ति, शक्ति रखा है। ये इंडिया का प्रोसेसर है, इंडिया का प्रोसेसर है जिसका नाम शक्ति रखा है। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं आपकी एक, एक और नाम आता है, वर्चुअल मेमोरी क्या है? वर्चुअल मेमोरी क्या है? बहुत बार आता है। वर्चुअल मेमोरी का मतलब आभासी मेमोरी। आभासी मेमोरी रियल में नहीं होती है, इस तरह का कोई कंसेप्ट नहीं है। लेकिन ये बफर मेमोरी है, इसे बफर मेमोरी कहा जाता है, इसे बफर मेमोरी कहा जाता है।
कहा जाता है। यह, यह, यह रैम की तरह, यह रैम की तरह वोलेटाइल मेमोरी है। वोलेटाइल का मतलब होता है नाशवान, अपरिवर्तित। लाइट गई डाटा नहीं मिलेगा, नाशवान है, अपरिवर्तित है, परिवर्तित होती है, सॉरी परिवर्तित होती है। वोलेटाइल का मतलब नाशवान, नॉन वोलेटाइल का मतलब अनाशवान। उल्टा लगता है हमको, लेकिन नॉन वोलेटाइल का मतलब अनाशवान, वोलेटाइल का मतलब होता है नाशवान है, अर्थात टेम्परेरी है, अर्थात टेम्परेरी मेमोरी है, अर्थात टेम्परेरी मेमोरी है। अच्छा जी, होता क्या है ना कि मान लो, मान लो आपके पास कोई चार जीबी का, आठ जीबी का, सोलह जीबी का या कोई एक बड़ा प्रोग्राम है बीस जीबी तक का भी। अब रैम आपके पास इतनी है नहीं, तो रैम की कैपेसिटी से अधिक का प्रोग्राम उसे अपने अंदर लोड करना हो, क्योंकि बिना रैम के तो चलेगा ही नहीं। आपने अपने मोबाइल में देखा होगा कि जितने भी ऐप्स हैं डेस्कटॉप में यानी कंप्यूटर में उनको सॉफ्टवेयर यानी प्रोग्राम कहा जाता है और मोबाइल में उन्हीं सॉफ्टवेयर्स को ऐप्स कहा जाता है, है ना। तो आप अगर कोई भी ऐप ओपन कर रहे हैं, क्लिक कर रहे हैं, तो वो वो पहले रैम में जाएगा, रैम उसको होल्ड करेगा। तो कई बार रैम कम पड़ने पर हैंग होना शुरू हो जाता है आपका पीसी, आपका सिस्टम, आपका फोन। तो रैम का स्पेस ज़्यादा चाहिए। लेकिन अब ऐसी टेक्नोलॉजी आने लग गई है कि जिसमें अगर आपके पास प्रोग्राम बड़ा है और रैम के पास स्पेस कम है तो वह वर्चुअल मेमोरी क्रिएट कर लेता है रैम। वो कहता है, उधार ले लेता है किससे? सेकेंडरी मेमोरी से। सेकेंडरी मेमोरी को एज ए रैम कंसीडर किया जाता है, एज ए रैम ज्वाइन कर लिया जाता है ताकि उसमें वो है प्रोग्राम लोड हो सके। और जैसे ही वो काम खत्म होता है वो मेमोरी वापस हट जाती है, खत्म हो जाती है, उसका विनाश हो जाता है, क्योंकि ये टेम्परेरी मेमोरी है। हार्ड डिस्क का, हार्ड डिस्क का, का हिस्सा यानी कि पार्ट या मेमोरी, हिस्सा को रैम के रूप में यूज लेना, रैम के रूप में यूज यानी कि प्रयोग में लेना, हिस्सा को रैम के रूप में यूज लेना, उसे वर्चुअल मेमोरी कहते हैं, उसे वर्चुअल, वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। तो ये कंसेप्ट है वर्चुअल मेमोरी का। तो हमने मेमोरी के सभी चीजों को अभी तक पढ़ा है और हमने ये जान लिया है कि किस तरह से बिट होता है, बिट का फुल फॉर्म क्या होता है, बिट जहाँ स्टोर करेगा डाटा को वो जगह का नाम क्या है, एड्रेस क्या है उसका, फ्लिप फ्लॉप। तो फ्लिप फ्लॉप तो हमें बहुत चाहिए होंगे, तो बहुत सारे फ्लिप फ्लॉप यानी टू और more than two, collection of two flip flop और मोर का जो कॉम्बिनेशन होता है या कलेक्शन होता है, that called REGISTER. तो CACHE MEMORY में और REGISTER में कौन तेज है? कैशे में, अ, सॉरी, REGISTER तेज है। और CACHE MEMORY के साथ कोई भी आ जाए तो CACHE MEMORY है, लेकिन अगर REGISTER वहाँ एग्जिस्ट करता है तो इसका मतलब है कि आंसर हमको REGISTER लगाकर आना पड़ता है, तो उसे वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। तो अभी आप समझ पाए होंगे कि मेमोरी का कंसेप्ट क्या है। अगर आपसे मैं यूँ कहूँ कि सबसे सस्ती मेमोरी कौन सी है, सबसे सस्ती मतलब जो कॉस्ट वाइज, अ, सस्ती हो, तो सबसे सस्ती मेमोरी कौन सी है? तो सबसे सस्ती मेमोरी आप समझ गए होंगे सीडी है, दस रुपए में मिल जाता है, है ना। तो सबसे फास्टेस्ट REGISTER, इसलिए उसकी कॉस्ट भी महँगी होगी। अगर आपको कहा जाए कि महँगी मेमोरी कौन सी है तो REGISTER, जो जितना फास्ट होगा उतना महँगा होगा। और सबसे सस्ती मेमोरी जो होगी वो होगी आपकी सीडी, है ना। तो ये कंसेप्ट हमने पढ़ लिए हैं सारे। इसके बाद हम मेमोरी यूनिट को पढ़ेंगे। मेमोरी यूनिट में हम पढ़ेंगे कि एक बिट क्या होता है, निब्बल क्या होता है, दो निब्बल्स क्या होते हैं, और इसके बाद ये पढ़ेंगे कि बाइट्स क्या होते हैं, और सबसे हाईएस्ट मेमोरी यूनिट जो अभी अभी हम बात कर रहे थे, जीबी, जीबी यानी कि जियो बाइट। आपको बता दूँ सबसे बड़ी मेमोरी यूनिट अभी जो है, सबसे बड़ी मेमोरी यूनिट, ये यूनिट है, यूनिट का मतलब इकाई। जैसे आप एक रुपये बोल देते हैं, एक एक रुपए के दस सिक्कों को दस रुपए बोल देते हैं, दस रुपए के दस नोटों को सौ रुपए बोल देते हैं। इसी प्रकार से यहाँ यूनिट बनाई गई है कि आप जीरो और वन को बिट कहते हैं, एक बिट इसके साथ ही हम ये कहते हैं कि चार बिट एक निब्बल होता है, दो निब्बल एक बाइट के बराबर होता है और 1024 बाइट जो होते हैं एक किलो बाइट के बराबर होते हैं। 1024 किलो बाइट फिर हम एमबी के बराबर होते हैं। इसी तरीके से सबसे बड़ी यूनिट जो होती है मेमोरी की वो क्या है? जीबी। लेकिन यहाँ जीबी का मतलब गीगाबाइट नहीं है। कुछ लोग अभी भी अटके हैं जीबी पर, या कुछ लोग अटके हैं टीबी पर। टीबी के बाद में तो पेटाबाइट भी आ गया, योटाबाइट आ गया, जोटाबाइट आ गया, है ना, ब्रोंटोबाइट आ गया, ब्रोंटोबाइट के बाद अब जियोबाइट आ गया, जियोबाइट। ये सबसे बड़ी इकाई है मेमोरी की। I hope आज का लेक्चर आपको समझ आया, पसंद आया। आप जुड़े रहेंगे तो कोशिश रहेगी कि और भी इसके सवाल भी हम लेकर आएं, लेकिन ये जो सेशन चलाए जा रहे हैं वो दिल्ली पुलिस के लिए लगाए जा रहे हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स मिल जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बातें आपको सीखने को मिले, आपके टॉपिक्स क्लियर हो जाए। तो हमने इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर पढ़ा, उसके बाद उसका विकास पढ़ा, उसकी पीढ़ियाँ पढ़ी, और विकास में हमने देखा कि पहली पीढ़ी में क्या चेंज हुआ, दूसरी में क्या हुआ, कोर टेक्नोलॉजी क्या थी जो चेंज होते होते आज हम जिन कंप्यूटर को यहाँ देखते हैं, साइज़ के रूप में भी और लाइट वेट के रूप में भी और गुणवत्ता के रूप में भी, और क्वालिटी स्पीड सबसे तेज है। और हमने ये भी पढ़ा कि सुपर कंप्यूटर क्या होता है, मैन फ्रेम क्या होता है, माइक्रो और मिनी कंप्यूटर कौन-कौन से होते हैं। इसके बाद इनपुट पढ़ा, आउटपुट पढ़ा, डिवाइसेस के बारे में बात की और जो चीज़ें पूछी जाती हैं उनके बारे में डिटेल में बात की। इसके बाद हमने मेमोरी यूनिट पढ़ा। इसके बाद हम पढ़ेंगे हमारे सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर में ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उसके बाद हम पढ़ेंगे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, उसके बाद कस्टमाइज। हालांकि सॉफ्टवेयर दो ही तरीके के होते हैं, लेकिन अगर आप अपनी पसंद से अपने हिसाब से बनाओ, एक स्कूल का अगर सॉफ्टवेयर होगा तो कस्टमाइज सॉफ्टवेयर होगा वो, है ना। लेकिन अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो सारे के सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी हैं। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, जो कंप्यूटर को चलाता है, soul of computer, that called operating system, जैसे विंडोज सेवन, डॉस, ये सभी क्या है, या अभी जैसे विंडो टेन चल रहा है, इलेवन, इस तरीके जितने भी विंडोज के नाम होंगे वो सारे के सारे ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाएंगे। इसके अलावा जो भी सॉफ्टवेयर होंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ही कहलाएंगे। लेकिन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अलावा भी हम उन्हें नाम दे देते हैं customise software, utility software. Utility software वो होते हैं जो आपके कंप्यूटर की क्षमता को, गुणवत्ता को इन्हेंस करते हैं, बढ़ाते हैं। जैसे वायरस आ गया उसको ठीक कौन करेगा, एंटीवायरस। तो ये सारे काम क्या होते हैं, ये सारे सॉफ्टवेयर क्या होते हैं हमारे, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। एक होता है नीश सॉफ्टवेयर या यूं कहे कस्टमाइज सॉफ्टवेयर, जिसे ग्राहक अपनी पसंद के अनुसार बनाता है, अपने काम के अनुसार बनाता है कि उसे क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए। That called customise software. तो ये बातें हम अगली क्लासेस में करेंगे। आज के लिए मैं आपसे विदा लेता हूं, बाकी बातें हम अगली क्लास में करेंगे। Thank you.